देखिए वो मोदी जी पर निशाना नहीं भारत को ही अपमानित करने का काम करते हैं दुनिया भारत में उमीद देखती हैं दुनिया भारत में ग्रोध देखती हैं दुनिया भारत के नेतरतव में अपना विश्वास व्यक्त करती है और सेलिया के परधान मंतरी मोदी जी को क पछले तीन सालों में लगातार चुने जाते हैं अब इस बात को कॉंग्रेस हजम नहीं कर पा रहे हैं जब हजम नहीं कर पा रही तो कहीं न कहीं जाकर उल्टा सीधा बोलना है पहले इंग्लेंड में अब अमेरिका में यह जो प्रायोजित कारेक्रम होते हैं इन में भारत व में इतना ही कहूंगा हम इस मुद्दे को बड़े समवेधन शील तरीके से ले रहें खिलाडियों की मांग एक कमेटी बनाने की थी हमने वो भी बनाई जांच करवाने की थी वो भी करवाई पुलिस से F.I.R. करवाना चाहते थी दिल्ली पुलिस ने F.I.R. भी की सुप्रीम कोट गए तो वहां पर भी सुप्रीम कोट ने मैजिस्ट्रेट के कोट में जाने के लिए कहा वो वर्ल्ड फेडरिंग जो रैस्लिंग फेडरेशन ओफ इंडिया है उसके पजादिकारियों क क्यां को काम नहीं करने देना चाहते थे हमने वह भी किया कि रैस्लिंग फेडरेशन काम नहीं करती है उन्हें का सब केमेटी बने हमने c.w.o एडविशेटर भी आ आती है उसके पुलिस जांच करती है पुलिस जांच के बाद ही कारवाई होती है इस केस में भी बड़ी तेजी के साथ जांच हो रही है बहुत सारे लोगों के ब्यान होने ते वह हुए भी है और पुलिस अपनी रिपोर्ट देगी और जब चारशीट फाइल करें उसके भारतियों के लिए एक जैसा है हमारे लिए खेल खिलाडी दोनों ही महत्तपून है खेलों के लिए मोधी सरकार ने पहले भी बजट में बढ़ातरी की सुविदाओं की बढ़ातरी की और जितना मान सम्मान मोधी जी ने खिलाडीयों को दिया है उदेश से छिपा नहीं है और यह लगातार आगे भी है लेकिन जहां पुलिस जांच की बात आती है पुलिस जांच कर रहे है कारवाई की बात आएगी तो चार शिट के बात वो बहुत है